जैहिंद और हेलो गाईज स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल गियांदे होस्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Union Public Service Commission यानि कि UPSC CDS First OTA Online Form 2024 के बारे में कि कैसे आपको mainly OTA के उपर apply करना है यहाँ पर आपको जो भी जानकारी दी जाएगी चाहिए वो आपकी qualification select करने की हो या फिर आपकी अन्य जानकारी हो वो जानकारी है कि हाँ आप इस जानकारी के मादियम से कैसे OTA पर apply करेंगे यानि कि mainly process OTA पर कैसे form को fill करना है उसके बारे में बता जाएगा क्या preference आप वहाँ पर select करेंगे इसमें मैं आपको सिर्फ OTA को ही preference दे करके दिखाऊंगा जो qualification select करूंगा उसके मादियम से इसलिए guys आप वीडियो को skip मत कीजेगा और पूरा देखेगा और अगर फिर भी कोई सवाल कोई doubt रहे जाए तो वह comment के मादियम से पूछ लीजेगा अब चलिए सुरू करते है guys वीडियो के description मैंने हमारी website का link दिया है link आप जैसे open करेंगे तो आपके सामने इस form की जानकारी आईगी जहां पर आपको ये भी जानने को मिलेगा कि इसमें OTA के लिए man के लिए 277 पद है और woman के लिए 80 पद है apply करने के लिए qualification OTA पर यहाँ पर क्या चाहिए वो भी आप देख सकते है past या फिर appearing bachelor degree in any stream साथी age limit आपकी कितनी होनी चाहिए दो एक दोजार से लेकर के एक दोजार चे की बीच में आपका जनाम होना चाहिए बाकी की information भी आप यहाँ पर चेक कर लेंगे अगर आपका पहले से इस website के उपर registration है आपने कोई भी form भराता इस website का इस्तमाल करके तो आप यहाँ पर directly आपकी email ID और फिर OTP ला करके उसके उपर यह capture code फिल करके login कर लेंगे बट अगर आप first time user है आपने इसके उपर registration नहीं किया तो आप new registration के उपर क्लिक करेंगे फिर जो आपका full name है फुल name आपको यहाँ पर enter करना है यहाँ पर आप आपका gender select करेंगे आपके gender को दोबरा select करके verify करना है आपकी जो भी date बरता हो आप यहाँ पर calendar के उपर click करके select करेंगे पहले आप यहाँ से इस परकार से year फिर यहाँ पर month और इसके बाद में day तो इस इसके बाद आप यहाँ पर आपकी mother's का name enter करेंगे and mother's के name को दोबरा डाल करके verify कर देंगे फिर आपको बताना है कि आपका minority status है याँ कि आप minority से belong करते है अगर हाँ तो आप yes करें और yes करने के बाद आपको select करना है कि आपकी minority community कौन सी है जो भी है वो आप यहाँ पर select कर देंगे फिर आपको यहाँ पर आपका number enter करना है इस number के अलावा कोई अन्य नंबर देना चाहते तो alternate mobile number के अंदर दे सकते है नहीं तो आप इसको खाली भी छोड़ सकते है फिर आपको यहाँ पर आपकी email ID enter करनी है और अगर कोई email ID देना चाहते तो यहाँ पर दे सकते है आपको 10th का number यहाँ पर enter करना है इसके बाद आपको security question select करना है इस security question आपको तब काम आएगा जब आप अपना password भूल जाएंगे और आप उसको recover करने की कोसिस करेंगे तो कोई भी एक यहाँ पर question select कर लीजे और उसका answer यहाँ पर दे दीजे आपकी choice के according फिर आपको आप चकोड फिल करेंगे और इन सभी जानकारी को चेक करते हुए submit पर click करेंगे submit पर click करने के बाद में आपने जो भी जानकारी भरी है उन सभी का preview आपके सामने है अगर आपको लगते है कोई जानकारी गलेत है तो आप update change के उपर click करके change कर लीजे नहीं तो आप यहाँ आईगरी पर click करेंगे आईगरी के उपर click करने के बाद में आपके number पर भी और आपकी email पर भी OTP send किये आपको यहाँ पर पहले mobile वाला OTP डाल करके verify करना है और फिर इसके बाद में आपको यहाँ पर email वाला OTP basically आपको दोनों OTP एक साथ में डालने और फिर verify OTP पर click करना ह अब guys आपका ration complete हो चुका है आप यहाँ पर print के आईकन के उपर click करके इसको print कर लेंगे अगर आपके पास printer मौजूद नहीं है तो आप इसका screenshot ले लीजे क्योंकि यह जानकारी आपको बाद में काम आने वाली है अब आपको क्या करना है आपको यहाँ पर login पर click करना है login प आपको परिफेर करेंगो कि आप यहाँ पर mobile number पर click करें और यहाँ पर आपका number enter करें फिर get OTP पर click करें इसके बाद आपके number पर OTP जाएगा वो OTP यहाँ पर डाल करके यह verification code फिल करते होए login पर click करना है login करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसा interface आईगा basically यहाँ पर दाल करके verify कर देना है इसके बाद आप यहाँ पर सभी जानकारी को verify करके submit पर click करेंगे submit के उपर click करने के बाद में आपका यहाँ पर account complete हो जाएगा अब guys आपके सामने यहाँ पर आपका dashboard आएगा आपको यहाँ पर अभी apply करने के लिए latest notification इसके उपर click करना है इसके उप अपर click करने के बाद आप देख सकते combined defense services exemption first 2024 तो आपको यहाँ पर update OTR का option भी दिया गया है यानि कि अगर आपका relation पहले से और आप यहाँ पर उसमें कोई जानकारी change करना चाहते है एडिट करना चाहते है तो आप इसके उपर click करके edit कर लेंगे नहीं तो आपको यहाँ पर click here for part 1 इसके उपर click करना है इसके उपर click करने के बाद instructions आएंगे आप इन सभी को check कीजिए and check करने के बाद में आपको यहाँ पर yes करना है अब guys उपर की तरफ आपकी OTR की information आए कि जो की आपको check करनी है and इसके बाद में आप exemption application details में आएंगे जहाँ पर आपको nationality में Indian select करन option आएगा जहाँ पर पोच है कि do you belong to creamy layer अगर आप creamy layer से belong करते हैं तो आपको yes करना है नहीं तो आप no करेंगे अगर आप no करते तो फिर आपके समने कत्रिक्त option आएगा अप कुछ connect का सवाल यह रहेगा कि sir मैं OBC creamy layer में आता हूं या फिर नहीं आता हूं तो यह मुझे कैसे पता जलेगा तो जो आपको कर्ष्ट सर्टिफिकेट है वह आपको चेक करना है रीड करना है उसमें आपको दिया गया होगा लिखा गया होगा कि आप creamy layer से belong करते हैं या फिर नहीं करते हैं उसके according आप यहाँ पर yes no में answer कीजेगा और इसके बाद यहाँ पर अगर आप SCST स फीर हैं और भी आपके सामने यह सब ऑप्सचन आएंगे जेहाँ पर आपको सर्टीफिकेट जारी किया है यह इस पोस्ट के दिकारी दुवरा जारी किया जाता है तो जिस भी पोस्ट के दिकारी ने आपका सर्टिफिकेट जारी किया है उसकी पोस्ट का नम आपको देना है अब यह भी किस पोस्ट के दिकारी ने आपका सर्टिफिकेट जारी किया है कहां पर लिखा होगा त आपको यहाँ पर community certificate date देने कि कब आपने certificate बनवाया है और इसके बाद में guys यहाँ पर आप देखेंगे educational qualification तो आप यहाँ पर आईए आपको यहाँ पर तीन option दिये हैं पहला है कि आपने यहाँ पर आपकी qualification पास कर लिये हैं या फिर अभी आप कर रहे हैं या फिर आप final year के यानि कि past appeared appearing the final year degree or equivalent exam with physics and math यानि कि जो आपके बारवी थी उसमें आपके पास physics and math था और अभी जो आपकी qualification है वो final year के अंदर है यानि कि आपकी degree final year के अंदर है तो आप यह वाला option टिक करेंगे और दूसरा है कि past appeared appearing the final year of engineering degree अगर आपके पास engineering की डिकरी है या भी आप final year के अंदर है तो आप यहाँ पर यह वाला टिक करेंगे फिर तीसरा आते है कि अभी आप यहाँ पर final year के अंदर है बट यहाँ पर आपको बोले कि exam with other subject यानि कि आपके पास 12 के अंदर physics math नहीं था तो आप यहाँ पर तीसरा option टिक करेंगे तो जो भी आपके पास qualification है वो आपक तो तीन लाइन दी है आपका जो भी address है थोड़ा थोड़ा पाट तीन लाइन के अंदर लिखना है और आपको आपके address लिखने में कोई comma कोई slash नहीं लगाना है फिर आप यहाँ पर आपकी state सेलेक्ट कर लेंगे आपकी district सेलेक्ट करेंगे जो भी आपके district है and then यहाँ से ज इसको दोबारा डाल करके verify करेंगे साथी वह ID आपको upload भी करनी है जिसका format आपको PDF का रखना है तो आप choose file के उपर click करेंगे जहाँ पर भी आपकी ID है वह आपको यहाँ पर select करनी है और इस तरह से वह file आपकी upload हो जाएगी फिर यहाँ पर आते हैं कि क्या आपके पास DGCA भा अगर आपको IMA को पहली preference देनी है तो आप इसमें पहला लिखेंगे अगर आपको दूसरी देनी है तो आप यहाँ पर दो लिखेंगे INA को आपको पहली देनी है तो आप यहाँ पर एक लिख देंगे FO को आपको तीसरी देनी है तो तीसरी and OTA को अगर आपको preference देनी है तो लोना है या फिर किसमें हैं अगर नहीं है तो नंद के उपर रहने देंगे फिर अपिसांते कि नहीं हैं अब करेंगे आपके सामने आपकी डिटेल का प्रिव्यू आएगा आपने जो भी जानकारी भरी है वह याँ पर चेक कर लीजेए यहां पर आपके सामने प्रेफरियर भी आ सकता है, वो error क्या होगा, कि आप इसके लिए eligible नहीं है, या फिर आप उसके लिए eligible नहीं है, वो इसलिए क्योंकि जो आपने qualification select किये है, जो आपकी date अब बरता है, उसके according आप कुछ पर eligible नहीं हो सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैं जो eligible हो पाया हूँ, मैं OTA पर eligible हो पाय अगर आपको लगते कोई जानकारी गलत हो गई है तो आप अपडेट के उपर क्लिक करके इसको अपडेट कर ले नहीं तो आपको यहाँ पर एक capture code डालना है और I agree इसके उपर क्लिक करके यहाँ से OK करना है OK करने के बाद आपके सामने इस तरह का interface आएगा जो Candidates Form को General OBC से भर रहे है उनको यहाँ पर payment के page पर transfer किया जाएगा जब वो अपनी application फिस जमा कर देंगे तब जाकर के उनके सामने यह वाला interface आएगा और इनको इसका screenshot ले लेना है या फिर इसको save कर लेना है क्योंकि यह जानकारी आपकी महत्तपून है अब आपको यहाँ पर latest notification इसके उपर क्लिक करना है और आप आप पार 2 में आएंगे और upload photograph and signature इसके उपर क्लिक करेंगे photo sign upload करने से पहले जान लीजे कि इस तरग आपका photo accept है और इस तरगा signature accept है जो acceptable नहीं है वो भी आपके सामने है और आपको धियान रखना है कि जो आपका photo है उसका dimension 350 x 350 फिक्सल होना चाहिए और जो signature है उसका फिक्सल 1000 x 1000 रहना चाहिए size 20 से 300 के बीच में रहना चाहिए और photo का format jpg का होना चाहिए तो आप choose file के उपर click करें जहाँ पर भी आपकी photo file है वो आपको यहाँ पर select कर लेनी है and then यहाँ से आपको उसको open करना है open करने के बाद में आप यहाँ पर जो आपका sign है उसको select करेंगे and then open कर लेंगे इसके बाद में upload image के उपर click करें आपका photo sign इस तरह से आजाएगा अब आप continue के उपर click करेंगे and then अब आपको यहाँ पर part 2 में center selection and agreeing to declaration इसके उपर click करना है इसके उपर click करने के बाद इन में से किस कहाँ पर आप अपना exam center रखना चाहते है वो city आपको select करनी है declaration चेक करते ह आना है और इसके उपर आने के बाद में अभी आपने किस पर apply किया है वो आप देख सकते है इसमें आईए view print application के नीचे click here पर click कीजे आपके सामने आपके form का print है अभी आप print का icon के उपर click करेंगे और यहाँ से इसको PDF के रूप में save कर लेंगे और बाद में आपको इसको print कर लेना है तो इस तरह से आप लोग cds first 2024 online form को भर पाएंगे आई होप यह जानकर यह आपको पसंद आई होगी कोई सवाल डाउट रहे हो तो कमेंट के मादिम से पूछ लेना एंड वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना थैंक्स पर वाचिंग ज हिंद आप